वालेकुम यूट्यूब दोस्तों, एहसास इमरजेंसी प्रोग्राम की लास्ट डेट जो है वो अब आ चुकी है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि उसकी लास्ट डेट क्या है और अगर आपको पैसे नहीं मिले तो आपने क्या करना है, क्या नहीं करना। तो ये सारी की सारी तफसील जो है वो आप इस वीडियो में जो है मैं आपको तफसील से बताऊंगा और हम सारा कुछ इस पर देखेंगे कि किस तरह से आपको जो पैसे हैं वो मिलेंगे, आपको पैसे अगर नहीं मिले तो उन सूरत में क्या करना पड़ेगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है मैं आपको इस वीडियो में तफसील से बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको जो है पूरी की पूरी समझ आ जाए, क्योंकि फिर समझ नहीं आती तो फिर आप नीचे comment कर रहे होते हैं कि यार ये किस तरह होगा, ये किस तरह से होगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको जो है वो सारे स्टेप्स की समझ आ जाए, ठीक है। तो, तो जैसा कि जो है वो एहसास इमरजेंसी प्रोग्राम जो है वो ख़त्म होने लगा है, मतलब उस अप्लाई तो कब से ख़त्म हो चुका था, लेकिन पैसे जो मिलने थे वो भी अब जो है डेट उसकी ख़त्म हो रही है, मतलब इसके इसके बाद जो है वो आपको पैसे भी नहीं मिलेंगे। तो अब जो ehsaas emergency cash program है जो वो ओवरऑल ख़त्म होने लगा है, तो उसकी आखिरी डेट जो है वो अनाउंस कर दी है। मैं आपके सामने जो है वो BISP पे जो ट्विटर पे इनका बेनज़ीर इनकम सपोर्ट पर प्रोग्राम है उसके ऊपर मैं आया हुआ हूँ। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो है वो क्या क्या करना है, ठीक है। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल का आइकान होगा उसे लाजमी दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं, इसमें कोई झूठ वाली बात है नहीं। मैं आपको बिल्कुल जो है वो इनके ऑफिशियल पेज के ऊपर लेके आता हूँ, बल्कि मैं आपको जो है वो इनके जो ऑफिशियल Benazir B I S P dot G O V dot P K ये भी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसे भी मैं दिखाऊंगा। आप थोड़ा सा नीचे आएँ तो यहाँ पे देखें आपके पास जो है ट्विटर नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ पे आपने क्लिक करना है तो आप जो है वो सीधा ट्विटर पे चले जाएंगे इनके ऑफिशियल पेज के ऊपर। यहाँ पे देखें अहम ऐलान, अगर आप एहसास इमरजेंसी कैश के लिए अहल हैं और अभी तक आपने अपनी रकम वसूल नहीं की तो जान लें कि एहसास इमरजेंसी कैश वसूल करने की आखिरी तारीख जो है वो पंद्रह सितंबर है, ठीक है। तो ये ऑफिशियली जो है वो ऐलान कर दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, ठीक है। अगर आपको अपनी अहलियत के बारे में नहीं मालूम तो इस पोर्टल पर जाकर अहलियत मालूम करें। तो आपके सामने ये वेबसाइट दी हुई है उन्होंने, ठीक है। इसके ऊपर आप जाके वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हैं। और वो किस तरह से चेक करते हैं, इस वेबसाइट में मैंने चला गया हूँ। ये वेबसाइट जब आप खोलेंगे तो इस तरह से आ जाएगी। ये देखें यहाँ पर ये वही वेबसाइट खुली हुई है, ठीक है। वो खुली हुई, आप यहाँ पे अपने शनाख्ती कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पे आपने जो ये यहाँ पे जो भी आपका कोड होगा वो आपने यहाँ डाल के तस्दीक करना है। उसके बाद जो भी होगा कि आप अहल हैं नहीं अहल हैं, आपको पैसे मिलने हैं नहीं मिलने, तो वो उस उस सूरत में आप जो है उनसे पता कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अहल होने की सूरत में दर्जा ज़ैल लिंक से रकम वसूली का पता करें। और अगर आप जो हैं यहाँ पर आप जब आएंगे, यहाँ पर आप आगे, ठीक है, आपको यहाँ पे हो गया जी वाकई आप अहल हैं और आपको मैसेज भी आया हुआ होगा। अगर मैसेज नहीं होगा तो यहाँ पे चेक कर लीजिएगा एक दफ़ा ज़रूर लाजमी, क्योंकि कभी कभार मैसेज भी नहीं मिलता है। आप यहाँ पे एक दफ़ा आके चेक कर लें, आपके पास बेशक मोबाइल हो या कंप्यूटर हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आप मोबाइल में भी ओपन कर सकते हैं और कंप्यूटर पर भी ओपन कर सकते हैं। मैं ये लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। आप जो है सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इधर आ जाएंगे, आपका टाइम ज़ाया नहीं होगा। तो इस पर आके एक दफ़ा लाजमी चेक कर लीजिए। अगर आप अहल हैं उसके बाद जो है आपने अहल होने की सूरत में आपने बाद में क्या करना है, तो दोस्तों यहाँ पे कह रहे हैं अहल होने की सूरत में दर्जा ज़ैल लिंक से रकम वसूल वसूली मरकज़ का पता देखें और रकम वसूल करें, ठीक है। अब ये वाली जो वेबसाइट है इसके ऊपर जा, अब अगर आप अहल हैं ना, आपको पैसे जो है अगर आपने यहाँ पे आके चेक कर लिया, ठीक है, आप अहल हो गए हैं। अब आपने क्या करना कि आपने जो है वो क्या करना है, ये वेबसाइट के ऊपर आ जाना है, P A double S dot G O V dot P K, ठीक है। अगर जिसका ओपन ना हो रहा हो तो वो इस तरह से भी ओपन कर सकता है। इस वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आप प्रोग्राम्स में आएंगे। प्रोग्राम्स में आने के बाद आपने सिंपल आना है ehsaas emergency cash के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपके पास यहाँ पे जो आज आ रहा होगा इसके ऊपर आपने सिंपल क्लिक कर देना है। सिंपल जैसे ही क्लिक करेंगे, ठीक है, आप इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यही चीज़ ओपन हो जाएगी। यही वाली वेबसाइट जो इन्होंने दी हुई है पिक्चर में, यही वाली वेबसाइट जो है आप सेम ये पे देखें, यहाँ पे ये सेम चीज़ है और यहाँ पे देखें ऊपर ये भी एक सेम चीज़ है, ठीक है। आपके पास ये वाली ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे जाके आप जिस भी इलाके में रहते हैं, यहाँ पे तकरीबन पूरा पाकिस्तान का उन्होंने सारा कुछ दिया हुआ है। आप जो है वो यहाँ से जाके इनके इधर से इसी स्कूल से जो है वो आप स्कूल है, बैंक है, जो भी है आपके, आप जो सेंटर बना होगा आपको यहाँ पर एड्रेस उसका मिल जाएगा, ठीक है। उधर से जाके आपने जो है वो पैसे उनसे लाजमी लेने हैं, ठीक है। अगर वो कहें कि जी ये पैसे नहीं मिल नहीं आए आपके, ये है वो है, तो आपने जो है वो कंप्लेन करनी है, ठीक है। कंप्लेन करने के लिए भी बहुत सारे तरीके हैं। आप जो है ना सिंपल आने ट्विटर के ऊपर, यहाँ पे ट्विटर के ऊपर आपने ये जो है सर्च करना है और यहाँ पे आके जो है आप comment कर दें कि जी मुझे पैसे नहीं दिए जा रहे हैं, इस सेंटर में गया था तो वहाँ पे जो है उन्होंने नहीं दिए, ठीक है। तो आप इस तरह से कंप्लेन भी कर सकते हैं। लेकिन अब याद रखें कि पंद्रह जो तारीख़ है वो आखिरी तारीख़ है बी I S P, मतलब ये जो है वो अब ख़त्म होने लगा है ehsaas emergency cash program, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप अपनी पैसे जो है वो निकलवा सकते हैं। और दूसरा ये था, उन्होंने जो एक और अहम ऐलान किया है उसको भी हम देख लेते हैं। आप थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आएँ तो यहाँ पे देखें, अहलियत के बारे में जानने के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इस तरह से करना है। अहल फ़र्द की वफ़ात की सूरत में, मतलब एक जिसके नाम पे जो है रकम निकली थी लेकिन खुदा न खास्ता वो उसकी फ़ौत वो फ़ौत हो गया, तो उस सूरत में क्या होगा, अगर वालिदैन, खावंद या बीवी अहल हैं मगर वफ़ात पा चुके हों तो अपनी दरख्वास्त पर मरहुमा मरहुमा के शनाख्ती कार्ड नंबर, नादरा से तस्दीक शुदा वफ़ात सर्टिफिकेट और मरहुमा के लवाहिकीन में से मुजव्वज़ा मुस्तहिक फ़र्द का नाम और शनाख्ती कार्ड दर्ज करें और इसी पते पर इरसाल कर दें, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अगर आपको कोई फ़ौत हो चुका है तो आपने उसका डेथ सर्टिफिकेट बनाना है, वो नादरा से बनेगा, उसका सर्टिफिकेट, उसका शनाख्ती कार्ड और अपना शनाख्ती कार्ड जिस बंदे ने उसकी रकम वसूल करनी है वो आपने जो है वो नीचे वाले पते पे आपने इरसाल करना है। तो पता क्या है, डॉक्टर सानिया निश्तर वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए समाजी तहफ़्फ़ुज़, तो इसके ऊपर जो है आपने उनको वो लेटर जो है वो सेंड कर देना है, ठीक है। इस सूरत में अगर आपके जो है वो कोई अहल अफराद फ़ौत हो चुका है, ठीक है। अब इसका हल भी उन्होंने बता दिया आपको, आप इस तरह से कर सकें। अच्छा, जो अहल अफराद की जो लेटर भेजेंगे ना आप, तो आप सोच रहे होंगे कि यार ये तो पंद्रह दिन से लेट हो जाएगा, लेकिन जो है वो क्या उन्होंने नीचे लिखा हुआ है कि जो जो लवाहिकीन जिनके बायोमेट्रिक तस्दीक से मुश्किल सामना है वो पंद्रह दिन के बाद अपनी वसूल करेंगे, और इसी तरह जो वफ़ात पा जाने वाले अफराद हैं वो भी पंद्रह तारीख़ के बाद जो है वो जिनका मतलब मसला आ रहा है वो पंद्रह तारीख़ के बाद जो है वो अपनी रकम वसूल करेंगे। तो आपने घबराना नहीं है, आपने इसके ऊपर जो है वो डेथ सर्टिफिकेट जो है वो अपना आईडी कार्ड जो मर चुका है उसका आईडी कार्ड और डेथ सर्टिफिकेट सेंड कर देना है, ठीक है। बायोमेट्रिक तस्दीक होने की सूरत में क्या करना है आपने, जिनकी तस्दीक नहीं हो रही, ठीक है। अगर आप अहल हैं लेकिन बायोमेट्रिक तस्दीक नहीं हो रही तो ehsaas की जानिब से ऐसे अफराद के लिए तरीक़ाकार वज़ा कर दिया गया है जिसके बारे में आपको बैंक के नामज़द ब्रांचेस से अदायगी का एसएमएस जो है वो एट वन सेवन वन से मिल जाएगा, जिसमें बैंक ब्रांच का नाम और अदायगी और तारीख़ भी दर्ज होगी। मज़ीद तफसीलात के लिए जो है आपने मालूमाती यूट्यूब के ऊपर एक वीडियो है उसको आप देख लें, ठीक है। तो तकरीबन मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी और अगर आपका फिर भी क्वेश्चन हो तो आप इस नंबर पे जो है उनसे कॉल भी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको तकरीबन सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी अच्छी तरह से और बिल्कुल सही तरह से समझ आई होंगी। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो मुझे comment section में लाजमी बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों ehsaas emergency cash program जो है वो अब ख़त्म होने जा रहा है, तो इससे पहले पहले अपनी रकूम जो है वो लाजमी ले लें, ठीक है। तो होप करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। अगर आप फिर कोई क्वेश्चन हो तो मुझे comment section में लाजमी बताइएगा और वीडियो को Like लाजमी कीजिए और चैनल को लाजमी Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल इन्फॉर्मेशन, बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन देता हूँ, क्योंकि बाकी लोग जो हैं वो फेक इन्फॉर्मेशन फैला रहे होते हैं, किस तरह करें इस तरह करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी चीज़ जो है वो यहाँ पे कोई वेबसाइट ऐसी नहीं है जो फेक हो, ठीक है। सब की सब वेबसाइट जो है उनकी अपनी है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है दूसरे दोस्तों तक, तक भी लाजमी फैलाएं ताकि हर किसी को जो है वो सही इन्फॉर्मेशन मिले और लोग जो हैं वो ज़लील ना हों, ठीक है। तो दूसरे दोस्तों की लाजमी हेल्प कीजिए, दूसरे जो गरीब हैं और जो बूढ़े अफराद हैं उनकी जो है वो लाजमी मदद कीजिए और सबको खुश रखिए। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।